हम कह रहे हैं ऐसा नहीं है। ये निकोलो मनुची एक इटालवी यात्री है जो मुगल दरबारी भी था, ये सारा का सारा वृत्तांत उसने लिखा है, ये हम कह रहे हैं ऐसा नहीं है। सीधा साधा किसान अपनी पत्नी के साथ एक गांव से दूसरे गांव जा रहा था और उस समय जाते वक्त उसकी पत्नी पे नजर पड़ गई पानी पीते हुए कुएं पे लाल बेग की। लाल बेग ने उसकी पत्नी को उठा लिया। पूरी तैयारी से फावड़ा, कुदाली, अस्त्र शस्त्र जो भी उस जमाने में चलते थे सारे लेके गए। मात्र दो घंटे के अंदर अंदर पूरा मकबरा खोद के उसमें से अकबर के पिंजर को निकाल लिया। और अकबर के पिंजर को निकालने के बाद में वहां की पब्लिक को बुला के इकट्ठा किया कि भाई आ जाओ, देखो तुम्हारे सामने अकबर का मकबरा खोद दिया है, तुम्हारे सामने इसका स्केलेटन निकाल दिया है, तुम्हारे सामने तेल डाल के इसको आग लगा रहे हैं, ये रहा तुम्हारा ग्रेट अकबर।
नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम। आप सभी का Alternate Media में है। हमारे साथ हैं जय आहूजा सर, Nimittekam ग्रुप से, पाकिस्तान से आए हुए हिंदुओं की बहुत मदद करते हैं, चाहे उनको घर, उनका खाना पीना, रहना, नौ, नौकरी दिलवाना, उनको लीगल हेल्प टीम Nimittekam का नाम है। अ, मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग जितना कंट्रीब्यूट कर सके, धर्मांश दे सके, इस ग्रुप को दें, जिससे ये लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों की मदद कर सके। आती हूँ आज के मुद्दे पर। आज का मुद्दा बहुत इंटरेस्टिंग है और जय आहूजा सर के मुंह से एक बार निकला था कि अकबर का मकबरा, मकबरे में अकबर नहीं। वो बड़ा इंटरेस्टिंग था सर। सर ये क्या है, अकबर का मकबरा, मकबरे में अकबर नहीं? जी सर।
जी नमस्कार गायत्री जी और जय श्री राम। आपके सभी दर्शकों को बहुत बहुत मेरा प्रणाम। गायत्री जी की ऐसे ही सहायता करते रहिए, इनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हमारे ऐसे भाई बहन जो गायत्री जी की तरह दिन रात परिश्रम कर रहे हैं, इनका भरपूर सहयोग कीजिए। अब जो गायत्री जी आपने जहाँ से बात शुरू की, ये बेसिकली Aurangzeb के जमाने की बात है। और 1688 के मार्च में सिकंदरा करके एक जगह है फतेहपुर सीकरी के पास में, जहाँ पे बहुत ही भव्य मुगलों ने अकबर का मकबरा बनाया था और वहां पे पूरी आर्मी भी तैनात होती थी, उसकी हमेशा सुरक्षा भी की जाती थी। उसमें हीरा, पन्ना, सोना, चांदी, कांसे के दरवाजे, नक्काशी, सब कुछ था। मतलब एक लैविश जगह कैसी हो सकती है वैसी वो जगह रही है। और मार्च 1688 में जो हमारे शूरवीर भरतपुर, मथुरा और उस बेल्ट के हरियाणा तक के जाट हैं, उनके विद्रोह और उनकी उनका जो ताप था, उनका जो गुस्सा था, उसके परिणाम स्वरूप मार्च दो हजार मार्च 1688 में अकबर के मकबरे को तोड़ के उसमें से अकबर के स्केलेटन को, उसके पिंजर को बाहर निकाला गया। और आसपास की हिंदू मुस्लिम सभी प्रकार की, वहां अधिकतम मुस्लिम ही रहते थे उस समय भी, उस पूरी पॉपुलेशन को, उस वहां की सारी प्रजा को इकट्ठा किया गया और उनके सामने अकबर के मकबरे में से निकाले हुए अकबर के पिंजर पे तेल डाल के जला दिया।
फिर भी हड्डियां अवशेष बच गए, तो उसको पत्थरों से पीस के और उसको बहा दिया मतलब नदी में। ये मूल बात है, मतलब जहां ये घटना घटित हुई। क्या था,
क्वेश्चन है कि कौन से राजा ने या क- अ, कौन से योद्धा ने इनकी हड्डियों को निकाल कर और उसको चूरमा बना दिया?
मैं ये राजा राम जाट थे भरतपुर के। पर ये घटना का बैकग्राउंड समझना पड़ेगा। जब तक जयपुर के राजा मिर्जा राजा जयसिंह जीवित थे, उन्हीं के बेटे राम सिंह जी ने अपने पिता के वचन को निभाने के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज का एस्केप प्लान किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। उस बात से Aurangzeb को बहुत डर भी लगता था मिर्जा राजा जयसिंह से। इसके बहुत सारे प्रसंग आपको पुराने लेखों में, मुगल आर्काइव्स में सब जगह मिल जाएंगे। तो मिर्जा राजा जयसिंह मंदिरों के रक्षक भी थे, उनके रहते हुए Aurangzeb को एक भी मंदिर तोड़ने की हिम्मत नहीं हुई थी। और दुर्भाग्य से शायद 1665 में मिर्जा राजा जयसिंह को जहर देके Aurangzeb ने मरवा दिया। उसके बाद में हमारे यहाँ कहते हैं ना कई बार छुट्टा सांड होता है, तो Aurangzeb छुट्टा सांड बन गया, खुला सांड। उनकी मृत्यु के थोड़े समय बाद ही 1669 में Aurangzeb ने एक फतवा जारी किया वैष्णव मंदिर और हिंदू मंदिरों को तोड़ने का। तो शुरुआत यहां से हुई। केशव राय मंदिर, जो कृष्ण जन्मभूमि के मंदिर का नाम था, उसको सबसे पहले कृष्ण जन्मभूमि को तोड़ करके वहां ईदगाह और मस्जिद का निर्माण किया गया। अब सबसे पहला काम जो मिर्जा राजा जयसिंह के बाद Aurangzeb का डर खत्म हो गया, तो उसने सबसे पहला काम ये किया कि हिंदू प्रजा पे jizya नाफिज कर दिया। अब ये jizya कहाँ पे लिया जाता था, तो जो हिंदू राजा Aurangzeb के अलाइज थे वो अपने एरिया में jizya नहीं लेते थे, लेकिन जो सीधे Aurangzeb के कंट्रोल में एरियाज थे, जैसे मथुरा, आगरा और दिल्ली के आसपास का जो पूरा क्षेत्र है, भरतपुर तक का, इस पूरे बेल्ट में, हरियाणा के नजदीक के क्षेत्र में, मेवात में, यहाँ पे jizya लगा दिया हिंदुओं पे। तो मुगल सैनिकों को jizya वसूली के लिए अनलिमिटेड राइट्स दे दिए गए मुगल जनरल्स को, तो उन्होंने खूब मार काट भी मचाई और उसी समय मंदिरों को तोड़ने का अभियान भी शुरू हुआ। तो एक शूरवीर सोलह सौ उनहत्तर, 1669 में तिलपत करके एक गांव है फरीदाबाद के पास में, वहां के एक शूरवीर गोकुल राम जी जाट अभियान लेते हैं और वो अपना मिलिशिया बनाते हैं, अपनी गुरिल्ला आर्मी बनाते हैं और जहां मुगल मिलते हैं उनको मारना शुरू कर देते हैं। ऐसी एक लड़ाई में अब्दुल नबी नाम का एक बड़ा फौजदार था मथुरा का, उसको उन्होंने टुकड़े टुकड़े कर दिया। अब्दुल नबी के मारे जाने के बाद Aurangzeb एकदम भौचक्का रह गया कि भाई अब ये तो मतलब बात इतनी ज्यादा बढ़ गई कि मेरे जनरल्स को ही लोकल लोग अपना मिलिशिया बना के जाट लोग मार रहे हैं। तो उसने क्या किया, अब्दुल नबी के मरने के बाद में, उसकी हत्या के बाद में उसने एक और दूसरे आदमी को भेजा, हसन अली को।
हसन अली ने बहुत आ, मतलब गुप्तचर लगा के बहुत टैक्टफुली गोकुल राम जी जाट को पकड़ लिया और उनका उनके साथ इतनी प्रताड़नाएं हुई हैं गायत्री जी कि वो वर्णन इतना वबीत से कि मैं उसको बता भी नहीं सकता। और उनके ऊपर एक ही दबाव था, Aurangzeb को क्या लगता था कि अगर इतना शूरवीर आदमी मुसलमान बन के मेरी आर्मी में आ जाए तो कितना काम का है, और उन्होंने इस्लाम ग्रहण नहीं किया और उनकी स्लॉटिंग, उनकी गर्दन काट के उनकी हलाली की गई मथुरा के चौराहे पे गोकुल राम जी जाट की। उससे वहां का पूरा जाट समाज और अन्य किसान प्रवृत्ति के जितने भी हमारी जाति समाज है वो नेतृत्व विहीन हो गए और वो मतलब अंदर ही अंदर घुट के रह गए और वो विद्रोह उस समय तात्कालिक रूप से दबा दिया गया। थोड़ा समय निकलता है, इनके अत्याचार बढ़ते जाते हैं, तो एक और शूरवीर योद्धा खड़ा होता है, राजा राम जाट। उन वो सिनसिनी गांव के थे, जो सिनसिनवार गोत्र के राज परिवार है भरतपुर। तो सिनसिनी गांव के राजा राम जी जाट अपने लोगों को इकट्ठा करते हैं और वो कहते हैं भाई ऐसे नहीं चलेगा, अपने को इतना पैसा नहीं दे सकते अपन, और अपने शूरवीरों ने अपने बलिदान दिए, तो हम हम लड़ेंगे और हम जीतेंगे और हम कुछ भी करना पड़े हम इनसे बराबर का मुकाबला करेंगे, इस तरीके से अपने लोगों को मरते हुए नहीं देख सकते। ये सारी प्लानिंग चल रही थी, तभी एक बेचारा सीधा साधा किसान अपनी पत्नी के साथ एक गांव से दूसरे गांव जा रहा था और उस समय जाते वक्त उसकी पत्नी पे नजर पड़ गई पानी पीते हुए कुएं पे लाल बेग की। लाल बेग ने उसकी पत्नी को उठा लिया। तो गोकुल राम, उन्होंने राजा राम जी जाट ने बहुत ही बड़ी प्लानिंग से हमला किया आओ गांव की चौकी पे, जो सिनसिनी गांव के पास में है और वृंदावन के रास्ते में है, और लाल बेग को मार के उस चौकी पे कब्जा कर लिया और वहां अपनी अपनी छोटी छोटी चौकियां बना बना करके उस पूरे एरिया को उन्होंने स्वतंत्र घोषित कर दिया। अब सबके मन में बहुत बड़ी पीड़ा थी, सब लोगों को ये बहुत बड़ा कष्ट था कि भाई अपने कृष्ण मंदिर को तोड़ दिया, वल्लभ संप्रदाय के बाकी मंदिर तोड़ दिए, वृंदावन के मंदिर तोड़ दिए। ये जो माइग्रेशन है श्रीनाथ जी का, आपने श्रीनाथ जी का मंदिर का नाम सुना होगा, तो गोस्वामी लोग रथ में श्रीनाथ जी को लेके चित्तौड़ पहुंचे। ये भी उसी समय की घटना है। और महाराणा राज सिंह जी ने कहा कि श्रीनाथ जी आ गए, मंदिर आज ही बनेगा, यहीं बनेगा। और उस दिन से महाराणा राज सिंह जी और Aurangzeb की भी लड़ाई शुरू हो जाती है। वो फिर अलग विषय विषयांतर हो जाएगा। तो ये वो समय था जब मंदिर के पुजारी मूर्तियों को छुपा छुपा के जगह जगह भाग रहे थे। तो जयपुर परिवार ने उसी समय गोविंद देव जी को अपने यहाँ पे स्थापित किया, लेकिन महल में छुपा के रखा। जादौनों ने, करौली के जादौनों ने मदन मोहन जी को छुपा के रखा। बाकी के राजाओं को डर लगता था, लेकिन ये लोगों के मन में बड़ी पीड़ा थी कि भाई हमको इसका बदला लेना है। तो एक दिन रात को, अच्छा ये हम कह रहे हैं ऐसा नहीं है, ये निकोलो मनुची एक इटालवी यात्री है जो मुगल दरबारी भी था, ये सारा का सारा वृत्तांत उसने लिखा है, ये हम कह रहे हैं ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की एक पुस्तक चलती थी, उसमें भी राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा आदि के ऊपर बहुत डिटेल में बड़ी बुक थी वो, वो यहाँ के कोर्स में पढ़ाई जाती थी, उसमें भी ये सारा वर्णन है। फिर ये कांग्रेसियों को समझ में आ गया इसमें तो हिंदुओं की महिमा का वर्णन हो रहा है और हमने अकबर का मकबरा तोड़ना लिख दिया, तो इसको कांग्रेसियों ने और वामपंथियों ने एलिमिनेट करना शुरू कर दिया। अब ये पुस्तक बंद हो गई है, लेकिन इसकी एक पुरानी कॉपी मेरे पास आज भी रखी हुई है। तो इस तरीके से इस घटना के विवरण कई जगह मिलते हैं। तो उन्होंने क्या किया, रात के समय हमला किया कुछ 10-11 बजे, गांव के छोटे एरियाज में तो 10-11 बजे रात हो जाती है, और जबरदस्त हमला था। सैकड़ों की तादाद में वहां पे मुस्लिम आर्मी के, मुगल आर्मी के जो है वो रक्षक थे, उन सारे सैनिकों को मार दिया, वहां की चौकी को नष्ट कर दिया और पूरी तैयारी से फावड़ा, कुदाली, अस्त्र शस्त्र जो भी उस जमाने में चलते थे सारे लेके गए। मात्र दो घंटे के अंदर अंदर पूरा मकबरा खोद के उसमें से अकबर के पिंजर को निकाल लिया। और अकबर के पिंजर को निकालने के बाद में वहां की पब्लिक को बुला के इकट्ठा किया कि भाई आ जाओ, देखो तुम्हारे सामने अकबर का मकबरा खोद दिया है, तुम्हारे सामने इसका स्केलेटन निकाल दिया है, तुम्हारे सामने तेल डाल के इसको आग लगा रहे हैं, ये रहा तुम्हारा ग्रेट अकबर। और फिर ग्रेट अकबर के स्केलेटन को जला दिया गया। जलाने के बाद में भी लगा कि अभी थोड़ी बहुत अवशेष रह गए तो उसको पत्थरों से पीस पीस के उसका चूरा कर दिया और चूरा करके आसपास की जो नदी कैनाल थी उसमें उनके सामने बहा दिया। तो भारत में अकबर का मकबरा तो है, लेकिन हमारे इन शूरवीर पुरखों के कारण, जिसका नेतृत्व भरतपुर के सिनसिनवार जाट राजा राम जी और उनके मित्र राम की चाहर कर रहे थे, इन दोनों लोगों के नेतृत्व में ये अभियान चला और बहुत ही सक्सेसफुली ये अभियान उन्होंने पूरा किया। भारत की छाती पे बहुत सारे धब्बे हैं, उनमें से एक धब्बे को उन्होंने कम किया। और फिर देखिए बदला तो उसको लेना ही था, तो बदला लेने की प्रक्रिया में राम राजा राम जी जाट को भी गुप्तचर लगा के धोखे से पकड़वाया गया, राम की चाहर जी को भी धोखे से पकड़वाया गया, उनका मस्तक काट के थाली में सजा के Aurangzeb को भेजा गया। लेकिन ये बात यहाँ खत्म नहीं होती है। फिर चूड़ामन जाट उनके भतीजे कमान संभालते हैं और वो जब इस पूरे मामले को हाथ में लेकर के और भरतपुर राज परिवार की स्थापना करते हैं तो वो बहुत अद्भुत काम करते हैं अपने जीवन में और Aurangzeb के दांतों से पसीना निकाल देते हैं। ये उस समय की बात है। इसी परिवार में जिनको जाटों का अरस्तु या जाटों का प्लेटो कहा गया, वैसे मैं इसको जातिगत आधार पे महाराजा सूरजमल जी जैसे विशाल व्यक्तित्व के बारे में कहना मुझे ठीक नहीं लगता। जाट माँ के गर्भ से जन्मा अरस्तु या प्लेटो गए तो समझ में आता है, वो तो हम सबके आदरणीय पूजनीय हैं। और फिर उनका स्वर्णकाल चालू होता है। फिर इस पे कभी और बात करेंगे कि अहमद शाह अब्दाली इतना डर जाता है कि अहमद शाह अब्दाली मराठों को हरा के और मुगल एरियाज पे कब्जा करता हुआ आगरा तक आ जाता है, लेकिन महाराजा सूरजमल के कॉरेस्पॉन्डेंस इतने अमेजिंग है गायत्री जी, उस पत्रों पे कभी चर्चा करेंगे अपन कि अहमद शाह अब्दाली की हिम्मत नहीं होती 40 किलोमीटर दूर भरतपुर पे हमला कर दे, जो अफगानिस्तान से आ गया भारत तक, उसकी हिम्मत नहीं पड़ती इन शूरवीरों पे हमला करने की। तो ऐसे बहुत सारे प्रसंग हैं। और चलते चलते मैं आपको बस एक ही बात कहना चाहूंगा कि नेतृत्व तो भले ही सिनसिनवारों ने किया, लेकिन कुंतल, फौजदार, भगोर, सोलंकी जितने भी तरीके की खापे हैं वहां पे, मलिक, इन सब ने बराबर लड़ करके मुकाबला किया। इनके विद्रोह को दबाने के लिए Aurangzeb इतना कंफ्यूज हो गया था कि उसने पहले अपने बेटे आजम को मौका दिया, फिर अपने चाचा जफरजंग को कहा, फिर दोनों को कैंसिल कर दिया, फिर अपने पोते बिदरबेग को कहा, बिदरबख्त को कहा, बिदरबख्त को कहा कि तुम तो नेतृत्व करोगे लेकिन तुम्हारे सहायक मेरे चाचा जफरजंग होंगे। तो Aurangzeb इतना कंफ्यूज हो गया इन लोगों के तरीकों से कि उसको समझ में नहीं आया इनके साथ में अब डील कैसे करूं। तो ये बहुत रोचक बातें हैं। और आप देखिए उनके मस्तक काट के थाली में सजा के भेजे गए थे, कोई छोटी बात नहीं है। हाईएस्ट लेवल ऑफ सेक्रीफाइस हमारे पुरखों का आपको ऐसी घटनाओं में नजर आएगा। बात तो बहुत बड़ी विस्तृत है, पर मोटी मोटी बात मैं आपको कहूंगा कि दरवाजे उखाड़ लिए, सोना चांदी हीरा पन्ना सब जो दीवारों में मड़ा हुआ था वो सब निकाल लिया। और उस दिन से आज तक अकबर का मकबरा भारत में टूटा फूटा और उजड़ा चमन है। तब से अब तक अकबर के मकबरे का कुछ हुआ नहीं है। आफ्टर पार्टीशन थोड़ा एएसआई ने उसका ध्यान व्यान किया है, उसको थोड़ा रिपेयर विपेयर किया है, पर रिपेयर करने से कुछ नहीं होगा, उसमें अकबर नहीं है अब।